बस्तर नाम सुनते ही जहन में नक्सली घटनाएं आ जाती हैं। आए दिन इस इलाके से नक्सल से जुड़ी खबर सामने आती है। अब Sudipto Sen और विपुल शाह बस्तर की घटनाओं से जुड़ी एक फिल्म लेकर आए हैं। नाम है bastar the Naxal Story और आज हमारे साथ फिल्म के प्रोड्यूसर विपुल शाह, Director Sudipto Sen और स्टार कास्ट यानी कि एक्ट्रेस Adah Sharma मौजूद है। हम उनसे बात करेंगे bastar the Naxal Story के बारे में। आ, पहला सवाल लेकिन मेरा अदा से रहेगा, क्योंकि अदा जो हमने फिल्म के ट्रेलर में देखा और जो हम आपको यहाँ देख रहे हैं पहचान नहीं पा रहे, तो कैसे आपने इस रोल को पोर्ट्रे किया और क्यों खास आपको ये लगा?
ये मेरे लिए बहुत ख़ास फिल्म है क्योंकि देश के लिए है, देश के आ, ऐसे मैटर के बारे में है जो हमसे छुपाया गया है। मुझे भी नहीं पता था जो इश्यूज दिखाए गए हैं फिल्म में, आ, और जब पता चला तो मुझे इतना गुस्सा आया, इतनी फ्रस्ट्रेटेड मैं फील मैंने फील किया because हम लोग कुछ कर नहीं सकते उसके बारे में। हम लोग ने जब तक सॉरी जब तक अवेयरनेस है तभी कुछ कर सकते हैं, जब अवेयरनेस नहीं है तो बहुत मुश्किल है करना। एंड I hope कि ये फिल्म से uh, लोग अवेयर हो जाएंगे जैसे मैं हुई। एंड uh, हाँ, लुक ऑफ कोर्स अलग है because real life में मैं ऐसी लगती हूँ, बट फिल्म में हम लोग ने बहुत मेहनत किया ताकि मैं रियलिस्टिक लगूँ। एक कॉप जो जंगल में रहती है, uh, जो अपने देश के लिए वो लड़ रही है, बड़ी करप्शन से लड़ रही है, बड़े बड़े पॉलिटिशियन से, एक सिस्टम से जो वो करप्शन सपोर्ट कर रहा है। एंड uh, हम लोग रियल लाइफ CRPF women से भी हम लोग मिले एंड वो उनसे मिलके I think मैं बहुत प्रभावित हुई, तो वो रियलिस्टिकनेस परफॉर्मेंस में और लुक में वो सब आ ही गया।
Sudipto, how this baby was born और कैसे आपने बस्तर को एक आइडिया को डेवलप किया कि ताकि ये जो तमाम जो अलग चीज़ें आती रही हैं, जब भी हम बात करते हैं बस्तर की या नक्सल की, तो फिर एक स्टीरियोटाइप इमेज बन जाती है, उस ढांचे में फिल्म ना ढले, तो आपने उसके लिए कैसे मेहनत करी?
आ, मैंने इस मूवमेंट को, जो नक्सलबाड़ी मूवमेंट जिसको बोला जाता है, वो 1967 में नक्सलबाड़ी दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल की नक्सलबाड़ी में शुरू हुई थी। मेरा जन्म उस जगह से सिर्फ 40-45 किलोमीटर दूर है। तो मैं जैसे जैसे बड़ा होता गया मेरे जन्म के बाद से, मैंने उस मूवमेंट को भी इवॉल्व होते हुए देखा। उस मूवमेंट नॉर्थ बंगाल से साउथ बंगाल आए, साउथ से साउथ बंगाल से बिहार, झारखंड, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र करते करते जब आगे बढ़ते गए, मेरा भी इंटरेस्ट लेवल इसके ऊपर बढ़ता गया, क्योंकि मैं फिल्म मेकर शुरू से नहीं बनूंगा ऐसा तो शुरू से मालूम नहीं था, लेकिन जिस दिन मुझे लगा कि मुझे फिल्म मेकर बनना है, उसी दिन से मुझे लगा कि इस मूवमेंट के ऊपर मुझे एक फिल्म बनाना चाहिए, क्योंकि ये इसमें इतना हिंसा है, इसमें इतनी, आ, इत, इतने सारे मुद्दा है जो हमारी देश के साथ तालमेल नहीं खाता, क्योंकि ये जो माओवाद है, ये जो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजीज है, ये आइडियोलॉजी हमारी देश की आइडियोलॉजी नहीं है, ये चाइना से, रशिया से इंपोर्ट किया गया है।
हम्म, हम्म।
तो मुझे ये लगा कि एक विदेशी आइडियोलॉजी हमारे देश में आके हमारी देश की स-, जो, जो, जो एक, एक, एक समाज की, संस्कृति की, कल्चर की जो एक इकोसिस्टम बना हुआ था उसको तोड़ने लगे, लोगों के अंदर हिंसा इन्फ्लिक्ट किया गया। तो मुझे लगा था कि इसके ऊपर फिल्म बनाना चाहिए। लास्ट आठ दस साल से जब से बस्तर बना, बस्तर जाना शुरू हुई और उसके बाद जाते जाते नया नया कैरेक्टर, नया नया इशू सामने आने लगा और एक दिन विपुल जी से मिल गए तो डिसाइड किए कि इसके ऊपर फिल्म बनाएंगे और विपुल जी प्रोड्यूस करेंगे।
हम्म। एक, अ, मेरा सवाल विपुल आपसे यही है, क्योंकि, अ, कमर्शियल जब एस्पेक्ट होता है फिल्म से जुड़ा हुआ तो सीधा उससे, अ, प्रोड्यूसर प्रभावित होता है। बीइंग अ प्रोड्यूसर, आप कैसे सुद-, सुदीप्तो ने आपको इस आइडिया के लिए कन्विंस किया कि आप इस पर मूवी बनाएं?
देखिए, जब मैंने, आ, ये पूरा जो रिसर्च मटेरियल दादा ने मुझे दिया वो मैंने देखा तो उसमें कुछ बहुत चौंकाने वाली बातें थी। अब बस्तर में छिहत्तर, छिहत्तर जवानों को शहीद किया गया, ये किस्सा तो बहुत सारे लोगों को पता है। उस पे जे एन यू में एक सेलिब्रेशन हुआ, ये किस्सा भी लोगों को पता है। लेकिन उस रिसर्च में मैंने देखा कि एक चार महीने के बच्चे को सर पे आयरन रॉड मार के मार दिया गया। उस रिसर्च में मैंने देखा कि आठ बच्चों को अपनी माओं से छीन कर जिंदा जला दिया गया आग में। आ, और भी बहुत सारे एपिसोड वायलेंस के मैंने देखे, बावन जवान शहीद हुए, कहीं छत्तीस जवान शहीद हुए। फिर जब हमने और रिसर्च किया तो पता चला कि एन एच आर सी की एक रिपोर्ट है कि माओवादी हिंसा में पिछले पचास साल में भारत में पचपन हजार के करीब मौतें हुई हैं और कश्मीर में उन्नीस सौ बावन से लेके आज तक का जो गवर्नमेंट का ऑफिशियल आंकड़ा है वो है फोर्टी सेवन थाउजेंड, सैंतालीस हजार। तो कश्मीर से ज़्यादा मौत जहां हुई है उसके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा है। और कश्मीर तीन दशकों से नेशनल और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में एक मुद्दे की तरह चलता रहा। तो हम थोड़ा सा चौंक गए, हम वहां गए भी। हमने जब वहां गए बस्तर में तो एक और पहलू देखा कि वहां नक्सलवादी सड़क नहीं बनाने देते, स्कूल नहीं बनाने देते, हॉस्पिटल नहीं बनाने देते, यहां तक कि भारत का झंडा आप वहां के स्कूलों में नहीं फहरा सकते या किसी भी गवर्नमेंट ऑफिस में भारत का झंडा नहीं फहरा सकते।
हम्म।
हर फैमिली को अपना एक बच्चा नक्सलवादियों को दे देना, अगर नहीं देंगे तो पूरे फैमिली को मार देंगे, ये दहशत है।
आ, ऐसे ऐसे कानून उन्होंने बना के रखे हैं। और फिर देखा कि शहरों में बैठे हुए कुछ लेफ्ट लिबरल इंटेलेक्चुअल्स ये एक इमेज बनाने की कोशिश करते हैं कि ये जो नक्सली हैं ये तो गरीबों की मदद करने के लिए वहाँ गए हैं और विकास के लिए गए हैं। तो मुझे ताज्जुब ये हुआ कि ये क्या विकास है जहाँ हम ना रोड बनने देते हैं, ना स्कूल बनने देते हैं, ना हॉस्पिटल बनने देते हैं, और आप बात करते हैं विकास की, तो बच्चे अगर पढ़ेंगे नहीं तो विकास कैसे होगा। तो ये सब जब देखा तो मुझे लगा कि ये पूरा जो नेक्सस है, वहाँ बैठे नक्सली और शहरों में बैठे लेफ्ट लिबरल, इनको अगर एक्सपोज करती हुई एक सच्ची और ईमानदार और एक बोल्ड फिल्म बनाई जाए तो इस देश के करोड़ों लोगों की आंखें खुल जाएंगी। और हमारे देश के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम इन दोनों को, इन लेफ्ट लिबरल्स को भी और इन नक्सलियों को भी उखाड़ के फेंके, क्योंकि इनका मेन गोल है भारत को तोड़ना, भारत को नुकसान करना।
हम्म।
वो हमारे देश के लिए भी ये मुद्दा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सिर्फ एक लोकल बस्तर का मुद्दा नहीं है। तो इतने सारे जब आप विषय देखते हैं तो फिर आप अपने आप को फिल्म बनाने से रोक नहीं सकते।
Sudipto, लेकिन सवाल ये भी उठता है क्योंकि जब आप एक सेंसिटिव इशू को रेज करते हैं और फिल्म द केरल स्टोरी के सक्सेस के बाद आप तीनों ही इस फिल्म में का हिस्सा थे और सक्सेस के बाद ये तो एलिगेशंस भी लग रहे होंगे, सवाल भी उठ रहे होंगे कि आप एक पॉलिटिसाइज्ड इशू को उठाकर उस टाइमिंग का फायदा उठाना चाह रहे हैं।
नहीं, एक सेकेंड। नंबर वन, कौन सी टाइमिंग, मतलब इलेक्शन आ रहा है, ये, ये ऐसा कुछ टाइमिंग की बात कर रहे हैं आप?
और जो इस तरह के सेंटिमेंट की बात की जाती है।
अच्छा, ना अभी, अभी बता दूं, केरला स्टोरी,
नहीं, सच सच बोलने का कोई टाइम नहीं होता, ये हमारी बिलीफ है दादा।
हम्म।
ये अ, केरला स्टोरी अ, कोई पॉलिटिकल फिल्म नहीं था। केरला स्टोरी चार दोस्तों की फिल्म था, जिनमें एक दोस्त अभी भी च, च, अफगानिस्तान की जेल में है, पड़ी हुई है, अभी तक वापस नहीं आ पाई। एक दोस्त जिसको, जिसने खुदकुशी कर ली, उसकी माँ बाप अभी भी उसकी जस्टिस के लिए वेट कर रहे हैं। एक दोस्त जिसको बार बार रेप किया गया, आज भी उसकी एफआईआर की इम्प्लीमेंट करने के लिए वो वेट कर रही है। और ये तीनों जो सच सच घटना, जो ट्रूथ है, इसके पीछे उसकी माँ बाप, फैमिली की लोग हमारी फिल्म के एंड में आके हमारी फिल्म में बोलते हैं। आपने देखा होगा मेरी फिल्म। तो ये एक ह्यूमन स्टोरी था। सिमिलरली बस्तर भी एक ह्यूमन स्टोरी है। वहां की लोग, बस्तर की लोगों को जिस तरह सताया जा गया पिछले पचास साल में, जिस तरह उनके ऊपर विभत्स एट्रोसिटीज थोपा गया, जिस तरह उनको दहशत में रखा गया, जितना डर में वो लोग जीते हैं, हमने हमारी फिल्म में बस उसी की बात की, क्योंकि बंदूक उठा के किसी को डराना कोई पॉलिटिक्स नहीं है। और वो जो पॉलिटिक्स है वो पॉलिटिक्स हमारी देश की पॉलिटिक्स नहीं है। तो बिल्कुल हमारी फिल्म पॉलिटिकल फिल्म है ही नहीं। हमारी फिल्म उन लोगों की, बस्तर की लोगों की, पिछले पचास साल में इन लोगों ने जो एक्सप्लॉयटेशन, जो जो दहशत, जो अत्याचार सहा है, उसकी कहानी है। और जहां तक पॉलिटिक्स की बात है, उस पॉलिटिकल सिस्टम के साथ आ, कोई लड़ाई नहीं हो सकता जो बंदूक की कल्चर के बिलीव करता है।
हम्म।
तो बड़ी सिंपल ह्यूमन ट्रेजेडी की स्टोरी है ये बस्तर।
ठीक है अदा, जब किसी कोई लड़की एक्ट्रेस बनना चाहती है तो जाहिर सी बात है, चाहे जितने भी हम लोग कैमरे के आगे रहते हैं तो एक ग्लैमर क्वेश्चन तो जुड़ा हुआ रहता है। फिल्म द केरल स्टोरी, उसके बाद बस्तर के साथ आप आ रही है, डर है मन में कहीं कि स्टाइल मतलब स्टीरियोटाइप ना हो जाए इमेज?
नहीं, I think देश के बारे में वो सच्चाई बाहर लेके आना वो बहुत ही ग्लैमरस काम है मेरे हिसाब से। तो आई थिंक ये फिल्म्स ग्लैमर, इट डिपेंड्स कि आपका डेफिनेशन ग्लैमरस से क्या है। अगर लाइक अच्छे कपड़े पहनना और थोड़ा सा मेकअप करना, वो तो हम लोग रोज़ एनीवे कर सकते हैं कोई भी एड के शूट में या कुछ, बट ऐसे हार्ड हिटिंग फिल्म्स, ऐसे रियलिस्टिक फिल्म्स अगर आप uh, कर रहे हो और अगर आपको वो मौका मिल रहा मिल रहा है करने के लिए, तो I think मैं बहुत ही फॉर्चुनेट और बहुत ही लकी हूँ। एंड ग्लैमरस रोल्स भी मैं करती हूँ। I think a mixture of both as an actress it's nice, पर ऐसी फिल्में करना और uh, जैसे द केरला स्टोरी इतने सारे लोगों ने देखा, इतने सारे लोगों ने प्यार दिया, मतलब uh, uh, कुछ है इन फिल्मों में एंड I feel कि uh, इन फिल्मों के लिए भी ऑडियंस है, तो I feel कि करना चाहिए।
हम्म। विपुल, क्योंकि एक फिल्म मेकर के तौर पर जितना हम देख रहे हैं कंटेंट पिछले कुछ समय से, ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के बाद ये कहा भी गया है कि जो कंटेंट, जो व्यूअर है ना, वो चूजी हो गया है और कंटेंट को लेकर ज़्यादा अवेयर हो गया है। क्या आपको लगता है ऐसा?
नहीं, डेफिनेटली ये बात तो सही है कि हमारे जो दर्शक हैं उनको मैं दो श्रेणियों में विभाजित करता हूँ। केरला के कोरोना से पहले के दर्शक थे और कोरोना के बाद के दर्शक हैं, क्योंकि कोरोना के दौरान घर पे बैठ के उन्होंने ओटीटी पे पूरी दुनिया का कंटेंट देखा है। European, American, South American, Iranian, Korean, हर कंटेंट को इंडियन ऑडियंस ने भर भर के देखा और चार साल में उनकी उनकी जो एक्सपेक्टेशन है सिनेमा से वो पूरी तरह बदल चुकी है। और इसीलिए अब वो चाहते हैं कि हमारी फिल्मों में कुछ स्पेशल हो। अगर रेगुलर फिल्म बनती है तो वो देखना नहीं चाहते, और या फिर वो बोलते हैं कि अच्छा चलो एवरेज अच्छी है तो मैं ओटीटी पे आएगी तो देख लूँगा।
हम्म।
एक इंसान को या एक फैमिली को घर से निकल के थिएटर तक लाने में अब फिल्म से जो डिमांड या एक्सपेक्टेशन है वो बहुत बढ़ गया है।
हम्म।
तो मेहनत सबके लिए ज़्यादा है और खैर हमारी फिल्म मुझे ऐसा लगता है कि इन सबसे परे है, क्योंकि जब आप एक देश के अंदर हो रहे एक इतने बड़े षड्यंत्र को एक्सपोज करते हैं तो वो फिल्म मुझे लगता है कि पूरे देश के लिए एक ज़रूरी फिल्म बन जाती है। जैसे केरला स्टोरी बनी, मुझे उम्मीद है कि ये फिल्म भी वैसी बनेगी लोगों के लिए। तो हमारी फिल्म के लिए मुझे लगता है कि ये उन दायरों से बाहर है।
अदा, जब मैं आपसे इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर रही थी तो एक चीज़ मुझे बहुत दिलचस्प फैक्ट आपके बारे में मालूम पड़ा जो अक्सर लोगों का छुप जाता है पहलू, और आज महाशिवरात्रि का मौका भी है कि आप बहुत सुंदर भजन भी गा लेती हैं।
हाँ, शिव जी का, हाँ ऑफ कोर्स, हाँ
शिव स्तुति कुछ हमारे दर्शकों के लिए आप सुनाना चाहेंगे? आज महाशिवरात्रि का मौका भी है।
एब्सोल्युटली। शिव तांडव तो काफ़ी लंबा होगा, I don't know अगर आपका सेगमेंट नौ दस मिनट का है, बट I think जो शॉर्ट है एक um, शिव जी का जो मेरी मम्मा और मैं करते हैं घर पे। um, ॐ यस्याग्रे द्राट द्राट द्रुट द्रुटममलं टण्ट टण्टं टटण्टं तैलं तैलं तु तैलं खु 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 खुमं खं ख खं खं ख खं खं डंसं डंसं डुडंसं डुहि डुहि चकितं भूपकं भूयनालं ध्यायस्ते विप्रज्ञाहि सवसति सबलः पातु वश्चन्द्रचूड।
वेरी नाइस। आप बचपन से आप ये गाती हैं?
नहीं, एक्चुअली ये मम्मा ने मुझे तीन महीने पहले सिखाया था ये वाला। शिव तांडव मैं बहुत टाइम से कर रही हूँ।
अच्छा, अदा एक एपिसोड, मतलब जब हम बात करते हैं किसी मूवी को लेकर, जब आपने कहा कि जुड़े हुए हैं और कुछ ऐसे फैक्ट्स मालूम पड़े जिनसे आप अब तक अवेयर नहीं थी, कोई अपनी शूटिंग के दौरान का कोई किस्सा सुनाइए कि किस तरीके से आपने कोई एक ऐसा एपिसोड आपको याद आया हो कि जब, क्योंकि ब्रेकडाउन अक्सर होता है ऐसे कैरेक्टर्स को प्ले करते हुए जब एक्टर्स निभाते हैं इस तरह के रोल्स।
आई थिंक बहुत सिचुएशंस है हमारी मूवी में। हमारी मूवी में एक कैरेक्टर है जो एक ट्राइबल वुमन है बस्तर में, एंड उसके हस्बैंड को मार दिया जाता है because उन्होंने अपने स्कूल में इंडियन फ्लैग हॉइस्ट किया है, मतलब अपने देश के अंदर ही वो रहते हैं बस्तर में, और इंडियन फ्लैग उन्होंने हॉइस्ट किया और उसके लिए उसे टुकड़ों में काट काटा जाता है उसकी बेटी और उसके वाइफ के सामने, और उसका बड़ा बेटा वो लोग लेके जाते हैं नक्सली बनने के लिए। एंड यही इंसिडेंट हमारे ट्रेलर में भी है। मुझे बहुत खुशी हुई because मैं कमेंट सेक्शन पढ़ती हूँ जब भी हम लोग गाड़ी में बैठते हैं और एक शूट से दूसरे शूट या अब एक इंटरव्यू से दूसरे इंटरव्यू, और बस्तर के बहुत सारे लोग और छत्तीसगढ़ के लोग कमेंट कर रहे थे कि हम लोग ने ये इंसिडेंट पढ़ा है, लाइक रियल लाइफ में हम लोग जानते हैं ये इंसिडेंट्स के बारे में और हम लोग रुके हैं ये फिल्म के लिए। Thank God समन ने किसी uh, कोई फिल्म किसी ने छत्तीसगढ़ के बारे में बनाया है, तो मुझे uh, बहुत बहुत खुशी हुई। uh, वो इंसिडेंट um, वो जो सीआरपीएफ कैंप्स में लड़कियां काम करती है, एक औरत जो थी वो प्रेग्नेंट थी और सात महीने तक उन्होंने बताया नहीं किसी को ताकि वो ड्यूटी पे रह सके।
हम्म।
I think एक सीआरपीएफ जवान का इतना सेल्फलेस काम करना हमारे देश के लिए वो बहुत ही बहुत ही बड़ा है, बहुत इंस्पायरिंग है।
और जो अक्सर अननोटिस्ड हो जाते हैं।
हाँ, टोटली अननोटिस्ड होते हैं, बट I hope
मेरी टीम ने दो रिक्वेस्ट की है, एक तो सेंटर वाला कैमरा आपको फॉलो करना है और दूसरा ये कि वो कहा है कि हमारे पास टाइम है पूरा, तो आप चाहे तो आप शैतान स्रोत सुना सकती हैं।
जी I think बहुत लंबा है। मैं एक्चुअली पोलाइटनेस से आपको देख रही हूँ because मुझे काफ़ी अजीब लगता है कि आप बात कर रही है और मैं आपसे मिलने आई हूँ और फिर मैं आपको इग्नोर करके वहाँ देख रही हूँ।
अच्छा।
तो I feel कि लोग मुझे मेरा आधा चेहरा भी देखे तो चलेगा, पर अगर मैं आई कांटेक्ट आपसे करके बात करूँ तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी।
Thank you so much. Eye contact. जी, वेरी वेल पुट। और अगर आप सुना, सुनाना चाहें शिव तांडव स्रोत?
I think पूरा करना पड़ेगा अभी। I don't know, I think I rather talk about the movie that we are here.
समय की हमारे पास कोई कमी नहीं है, अगर आप चाहें तो।
बट uh,
वो इन्होंने एक बार अपने इंस्टाग्राम पे डाला हुआ है
हाँ हाँ।
हाँ, 9 मिनट का है, बिकॉज आई फील वो जब भी करते तो माहौल बना के
तो
जी जी।
करना चाहिए। आई डोंट नो ऐसे न्यूज़ चैनल पे बैठ के, या इसलिए वो शॉर्ट वाला सुनाया था जो आप लोग भी सीख सकते हो अब अगर आपने सुना है। और अगर शिव तांडव आपको सीखना है, मेरे इंस्टाग्राम पे है, आप रोज़ 4 लाइन सीखिए और, uh, प्रैक्टिस कीजिए, फिर आप सब लोग भी सीख लोगे।
नाइस। विपुल, जब आपने इस पूरी फिल्म को लेकर शूट स्टार्ट किया तो किस तरह के चैलेंजेस फेस किए आपने बस्तर में?
नहीं, देखिए सबसे पहले तो ये था कि हम बस्तर जब गए थे और बस्तर में आ, कुछ कुछ हिस्से शूट करने की हमारी इच्छा थी, पर हमें रियलाइज़ हुआ कि वहाँ के जो जंगल हैं अबूझमार के, उन जंगलों में जाके शूट करना, 500-600 लोगों की यूनिट को ले जाना बहुत सेफ़ नहीं है। माहौल वहाँ आज भी सेफ़ नहीं है और आप एक आ, नक्सल प्रभावित एरिया में जाके एंटी नक्सल फिल्म बना रहे हैं तो कुछ खतरे हो सकते थे, तो हमने वहाँ शूट नहीं किया। हाँ, हमने कुछ सेक्शन गढ़चिरौली जो बस्तर का महाराष्ट्र की ओर जो इस हिस्सा आता है, वहाँ पे हमने कुछ क्लाइमैक्स और कुछ इम्पोर्टेंट सीन शूट किए। और महाराष्ट्र और गुजरात के बीच में कुछ जंगल हैं, बहुत अंदर जाके उन जंगलों में <clears throat> एक लुक मिलता है जो आपको देख के लगता है कि आप बिल्कुल छत्तीसगढ़ के बस्तर में आ गए हैं। तो वैसे जंगल ढूंढे हमने और वहाँ पे ले जाना सामान, इक्विपमेंट, वो बहुत बड़ा चैलेंजिंग मसला था, लेकिन हमने कैसे भी वो अचीव किया और पूरी टीम ने उसमें बहुत सहकार दिया। तो फिर शूटिंग एक फन एक्सपीरियंस हो जाता है क्योंकि आपके लोग आपके साथ हैं।
सुदीप, तो बस्तर क्यों देखे दर्शक?
बस्तर इसलिए देखे क्योंकि जिस जिस जगह के बारे में 99% लोग हमारे देश की जो बस्तर शब्द शब्द ही नहीं जानते थे, इस देश में बस्तर करके कोई जगह है यही नहीं जानते थे। इसके अंदर आज क्या हो रहा है, इसके अंदर कितने हजारों लाखों लोग आ, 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 आज एवरी डे उनके लिए युद्ध जहन था, एवरी डे उनके लिए एक लड़ाई था। आ, आ, ये देखना बहुत ज़रूरी है कि कुछ दहशतगर्द ने दस बारह हजार दहशतगर्द बंदूक हाथ में लेके पूरे बस्तर में जिस तरह अत्याचार और जिस तरह दहशत की माहौल बना के रखा है, ये एक भारतीय होने के नाते ये हर इंसान को देखना चाहिए, जानना चाहिए।
हम्म। Well thank you so much, आप स्टूडियो आए, अपना आपने इतना बिजी टाइम निकाला है और दर्शकों को बताया bastar the Naxal story के बारे में।
Thank you so much.
आप सभी को हमारी पूरी टीम की तरफ से शुभकामनाएं कि आपकी फिल्म अच्छा करे। Thank you so
Thank you so
Thank you so much.
much.
Thank you so much.
much, thank you.
तो ये थी हमारे साथ bastar the Naxal story की जो टीम थी और वो बता रही कि किस तरह से जो bastar the Naxal story है वो कैसे बाकी फिल्म से डिफरेंट है और बताया कि क्यों दर्शकों को इस फिल्म को थिएटर में जाकर देखना चाहिए। खबरों के लिए आप देख रही हैं News18।